डियर चिल्ड्रन, मैं दुलार चंदा स्वागत करता हूं आप सभी का। बच्चों, Hanuman जी के बारे में हम लोग जानते हैं, उनका नाम रामायण में आता है और वे राम के बहुत बड़े भक्त हैं। उन्होंने श्री राम को रावण से युद्ध करने के दरमियान मदद किए थे और Hanuman जी आज भी जीवित हैं, वो हमेशा के लिए अमर हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं इस चैप्टर में उनके बारे में क्या दिया हुआ है। यह चैप्टर 12 और यह Class 5 का इंग्लिश बुक है। इस चैप्टर का नाम है Veer Hanuman, उन्हीं के नाम से दिया हुआ है। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। Children are sitting in the classroom. बच्चे क्लासरूम में बैठे हुए थे। Social science teacher mister Uma Shankar enters the class. Social science के टीचर, सामाजिक विज्ञान के टीचर क्लास में आते हैं। चिल्ड्रेन स्टैंड अप, सभी बच्चे उनके सम्मान में खड़े हो जाते हैं। चिल्ड्रेन गुड मॉर्निंग टीचर, इस तरह से जैसे कि हम लोग बोलते हैं, जिस समय हम लोग बच्चा थे उस समय हम लोग बोलते थे, और जैसे आप लोग बोलते होंगे अभी गुड मॉर्निंग करके अभिवादन किया जाता है, सुप्रभात इसका अर्थ होता है। टीचर बोलते हैं good morning children sit down, और टीचर भी उनको जवाब में गुड मॉर्निंग बोलते हैं और बच्चों को बैठने के लिए बोलते हैं। चिल्ड्रेन, फिर चिल्ड्रेन थैंक यू बोल के बैठ जाते हैं। टीचर, अब टीचर जो है, टीचर और स्टूडेंट के बीच में यहाँ बातचीत हो रहा है। तो टीचर अभिराज को बोल रहा है कि Abhiraj today you are very happy, कि अभिराज तुम आज बहुत खुश हो। इज़ देयर एनीथिंग स्पेशल, क्या आज कोई विशेष बात है? अभिराज जवाब दे रहा है yes today I went to temple with my mother, कि हाँ आज मैं अपनी मम्मी के साथ मंदिर गया था। I bought a picture of Veer Hanuman, और मैंने एक Veer Hanuman जी का तस्वीर खरीदा। फिर टीचर बोल रहे हैं do you know about the mother of Hanuman, क्या तुम लोगों को पता है Hanuman की माँ कौन थी? अभिराज बोल रहा है my mother told me about it, कि हाँ मेरी मम्मी ने इसके बारे में बतलाया है। अंजना वाज Hanuman मदर, कि अंजना जो है वो Hanuman की माँ है। शी वाज एन अप्सरा, वह एक अप्सरा थी। She was cursed to be born as monkey, वह किसी श्राप के कारण बंदर के रूप में जन्म ली थी। She was married to the monkey king Kesari, और उनका विवाह जो है एक बंदरों के राजा केसरी के साथ हुआ था, उनका नाम केसरी था। Hanuman always wears lion cloth, Hanuman हमेशा लायन क्लोथ मतलब लायन का खाल पहना रहता था। He has also a pair of kundals in his ears, और इसके अलावा उनके दोनों कानों में एक कुंडल पहने हुए रहता है, वो कान का बाली जो होता है उसी तरह का होता है, वो मेटल का होता है। तो फिर टीचर आगे बतला रहा है Hanuman was born with this two things. Hanuman का जन्म इन दोनों चीज़ों के साथ ही हुआ था। Once a demon attacked Anjana. एक बार क्या हुआ कि एक राक्षस जो था वो अंजना पे अटैक करता है, हमला करता है। That time Hanuman was in the womb of his mother. उस समय Hanuman अपनी माँ के गर्भ में था। When the weapon touch the body of, और जब वेपन मतलब हथियार, राक्षस जो हमला किया था वो अपने हथियार, अपने तलवार से उसको मारता है, और जैसे ही वो तलवार Hanuman के बॉडी में टच करता है, जैसे ही वो तलवार Hanuman के बॉडी में टच करता है, it melted and transformed into a pair of kundals. वह मेल्टेड हो जाता है, वह पिघल जाता है, गल जाता है, और वो Hanuman का कुंडल बन जाता है। जो कानों में उसके रहता है वही कुंडल बन जाता है। Hanuman is the avatar of Lord Shiva. Hanuman, ऐसा माना जाता है कि Hanuman भगवान शिव के अवतार हैं। The lion cloth is the symbol of it. और वो जो लायन क्लोथ पहनते हैं, बाघ का जो खाल पहनते हैं शेर का, तो वो जो है उन्हीं की निशानी है। क्योंकि आप देखेंगे कि भगवान शिव के पास भी वही जो है, वो भी उसी का खाल पहनते हैं, लायन का खाल जो होता है वो भी पहनते हैं। तो ये इसका सिंबल है, ये इसका चिन्ह है कि वो उसी के अवतार हैं। Hanuman was born with lion cloth and kundal. तो Hanuman जो है ये लायन क्लोथ और कुंडल के साथ ही जन्म लिए थे। फिर प्रज्ञा बोल रही है, Hanuman is a very loving name. Hanuman एक बहुत ही प्यारा नाम है। What is the meaning of Hanuman, कि Hanuman का क्या अर्थ होता है, ऐसा पूछ रही है एक स्टूडेंट। तो टीचर उसका जवाब दे रहे हैं। टीचर बतला रहे हैं, Hanuman means one with a broken jaw. Hanuman का मतलब होता है एक जबड़ा, जॉ का मतलब होता है जबड़ा टूटा हुआ होना। One morning Hanuman was very hungry. एक सुबह की बात है कि वह काफ़ी भूखा था। Suddenly he saw the rising sun. अचानक वह देखता है उगते हुए सूरज को, राइजिंग सन, उगता हुआ सूरज देखता, देखते हैं हम लोग, उगता हुआ सूरज रेड दिखाई देता है। He thought it to be a fruit. उसे लगा कि यह एक फल है। He leaped into the sky and grabbed the sun. वह आकाश में उड़ जाता है और सन को, सूरज को अपने मुंह में ले लेता है। He put the sun into his mouth. और वह जो है अपने माउथ में उसको सन को रख लेता है। There was darkness everywhere. और ऐसा करने के बाद बिल्कुल ही अंधेरा छा जाता है, हर जगह अंधेरा हो जाता है। Lord Indra came to save the sun from him. भगवान इंद्र Hanuman जी से सन को बचाने के लिए, सूर्य को बचाने के लिए आते हैं। He shot his weapon Vajra which broke the jaw of Hanuman. और वो उनको बचाने के लिए वज्र जो उनके पास शस्त्र होता है उसका उपयोग करते हैं, उससे वो उस पर वार करते हैं, जिससे कि Hanuman का एक जॉ, एक जबड़ा जो होता है वो ब्रोक कर जाता है, टूट जाता है। From that day he is popularly known as Hanuman. उस दिन से Hanuman नाम से वे प्रचलित हो गए। वैसे उन्हें बजरंगबली भी कहा जाता है।
अभिजीत फिर बोल रहा है, एक स्टूडेंट है, the weapon of Hanuman is gada, कि Hanuman का शस्त्र जो है वो गदा है। It has been gifted by God, यह भगवान के द्वारा उन्हें दिया गया है। He is very powerful due to blessing of Devi and devatas, वे बहुत ही ताकतवर हैं देवी देवताओं के आशीर्वाद के कारण। टीचर बतला रहे हैं, it is right, Hanuman is very powerful. हाँ यह सही है, Hanuman बहुत ही पावरफुल है, ताकतवर है। But he was also very naughty like other children, वह दूसरे ही बच्चों की तरह बहुत ही वे नटखट थे। Once he entered the hermitage of sages and did a lot of mischiefs. एक बार क्या होता है कि वे एक संतों के आश्रम में घुस जाते हैं और बहुत शैतानी करने लगते हैं, बहुत जो है उन लोगों को तंग करने लगते हैं। The sage became angry and cursed him, तो संत लोग जो है उनसे खफा हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं और उनको साप दे देते हैं। You will forget all your powers, कि तुम अपना जो भी शक्ति है उसे भूल जाओगे। When somebody reminds you about your power you will be free from this curse, जब कोई व्यक्ति तुम्हारे इन शक्तियों को याद दिलवाएगा फिर तुम इस श्राप से मुक्त हो जाओगे। इस तरह का वो संत लोग उनको श्राप दे देते हैं। फिर एक स्टूडेंट शालिनी बोल रही है, I want to know about the guru of Hanuman, कि मैं Hanuman के गुरु के बारे में जानना चाहती हूँ। As I know he got knowledge from Suryadev, how is it possible. जैसा मुझे पता है कि उन्हें सूर्यदेव से ज्ञान प्राप्त हुआ है, ऐसा कैसे संभव है। टीचर बतला रहे हैं, Hanuman requested Suryadev to be his guru. Hanuman ji ने सूर्यदेव से रिक्वेस्ट किया कि वे उनके गुरु बन जाएं। At first Suryadev refused as he rides across the sky during the day and takes rest at night. सबसे पहले तो सूर्यदेव ने मना कर दिया उनका गुरु बनने से। वे बतलाए कि मैं दिन भर आकाश में चलता हूँ और रात में आराम करता हूँ, इसलिए मैं आपका गुरु नहीं बन सकता। Due to strong determination of Hanuman, Hanuman के दृढ़ संकल्प को देख के he accepted his as his pupil, और उनको अपना शिष्य बनाने के लिए वे तैयार हो गए। Hanuman had to fly before his chariot to get knowledge. Hanuman ji knowledge पाने के लिए, ज्ञान प्राप्त करने के लिए वे उनके रथ के आगे आगे उड़ते थे। फिर एक स्टूडेंट यहाँ पे पूछ रहा है, प्राची पूछ रही है, how did Hanuman regain his power, who reminded him about his power. कि Hanuman ने अपना खोया हुआ शक्ति को कैसे प्राप्त किया, उसे कौन उनके शक्तियों को याद दिलवाया। टीचर बतला रहे हैं, Ravana the king of Lanka, Ravan जो लंका का राजा था, एब्डक्टेड सीता बाय फ्रॉड, उसने सीता का धोखे से अपहरण कर लिया था, चुरा लिया था। Hanuman was assign the duty of searching Sita, Hanuman को यह काम दिया गया था किसी तरह से सीता का खोज करना।
He had to cross the sea to reach Lanka. वे सीता को खोजने के दौरान समुद्र पार करके वे लंका पहुंच गए। The only way to reach Lanka was to jump across the sea. Lanka पहुंचने का सिर्फ यही एक रास्ता था कि किसी भी तरह से समुद्र को पार कर लिया जाए, उड़ के, छलांग लगा के, इस तरह से। तो Hanuman जी उड़ के जो है समुद्र पार कर लिए थे। That time Jamwanta encouraged Hanuman to cross the sea. उस समय जामवंत जो राम जी के सेवक थे उनको बतलाते थे कि किस तरह से युद्ध के दौरान आगे बढ़ना है। तो जामवंत जो थे वो Hanuman जी को प्रोत्साहित किए, उनको याद दिलवाए कि आपके पास तो बहुत शक्ति है, आप बहुत शक्ति के मालिक हैं। तो जब उनको याद दिलवाया गया तो उनको अपनी शक्तियाँ याद आने लगी और फिर वो समुद्र को पार कर गए। He told him about his power. उन्होंने उनकी शक्ति के, शक्तियों के बारे में बतलाया। इन दिस वे, इस प्रकार से he regained his power and cross the sea. इस प्रकार से वे अपने शक्तियों को, अ, याद कर लेते हैं, उनको अपनी शक्तियाँ याद आ जाती है और वो समुद्र को पार कर जाते हैं। कोई दूसरा स्टूडेंट जो है पूछ रहा है, Hanuman faced a monster named Sursa while crossing the sea. समुद्र पार करने के दौरान Hanuman जी को एक सुरसा नाम के राक्षसी से सामना हुआ था। She came to eat Hanuman. वह Hanuman को, Hanuman जी को खाने के लिए आई थी। He increased his size to save himself. वह खुद को बचाने के लिए अपने साइज को, अपने शरीर के साइज आकार को बढ़ाते गए। Sursa also increased her size. और सुरसा राक्षसी जो थी वो भी अपने साइज को बढ़ाते जा रही थी। Both had a competition of increasing their size. और उन लोगों के बीच प्रतियोगिता होने लगा कि कौन अपने शरीर को ज़्यादा बड़ा कर सकता है। At last Hanuman became very small. और अंत में Hanuman जो है काफ़ी छोटा हो जाता है। He entered into the mouth of Sursa. और Hanuman जो है वो सुरसा राक्षसी के मुंह में प्रवेश कर जाते हैं। And came out from her ear. और मुंह में प्रवेश करते हैं और उसके कान से बाहर निकल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पिक्चर में दिखाया गया है, यहाँ पे मुंह में प्रवेश कर रहे हैं और ये कान से बाहर आ जाते हैं। He entered into the mouth of Sursa and came out from her ear. मुंह में प्रवेश करने के बाद कान से बाहर निकल आते हैं। He reached Ashoka Vatika where Sita was kept. और फिर वह वहाँ से आगे बढ़ते हुए लंका पहुँच जाते हैं और लंका में अशोक वाटिका जो है वहाँ पे पहुँचते हैं जहाँ पे सीता जी को रखा गया था। और इसके आगे क्या है, शिल्पी नाम का स्टूडेंट है यहाँ पे जो आगे बतला रही है, Hanuman destroyed the whole Ashok वाट, अशोका वाटिका। कि Hanuman जो होता है वो अशोक वाटिका को पूरी तरह से बर्बाद कर देता है, नष्ट कर देता है। He was caught and brought before Ravana. और वह फिर वहाँ पे पकड़ा जाता है और रावण के सामने लाया जाता है।
In anger Ravana ordered his soldiers to set fire on his tail as the tail was very dear to him. कि रावण अपने सैनिकों को ऑर्डर देता है कि इसके पूंछ में कपड़े बांधकर जो आग लगा देना है, आग लगा देने का आदेश देता है, क्योंकि अब इन लोगों को पूंछ बहुत प्यारी होती है। When Hanuman tail was set on fire, जब Hanuman के पूंछ में आग लगा दी जाती है, he jumped from one house to another house, तो फिर वो वहाँ से बाहर निकलते हैं और एक घर से दूसरे घर, इस तरह से पूरी लंका में वो आग फैला देते हैं, पूरी लंका में आग लगा देते हैं। He burnt the entire Lanka, वह पूरे लंका में आग लगा देते हैं। He extinguished his tail in the sea, और वो अपनी पूंछ की आग को सी में जाके बुताते हैं, समुद्र में कूद जाते हैं। He return to Lord Rama with the message of Sita, और वे सीता का समाचार लेके फिर वापस राम के पास लौट आते हैं। फिर टीचर कुछ पूछ रहे हैं बच्चों से, can you tell which mountain is on Hanuman palm, क्या आप लोग बतला सकते हैं कि Hanuman के हाथों में कौन सा पहाड़ है? सुमन नाम की कोई बच्चा है, वो बतला रही है, इट इज़ धौलगिरी, यह धौलगिरी नाम का पर्वत है। ये war was fought between Lord Ram and Ravana, जब राम और रावण के बीच में युद्ध हो रहा था, during the battle Lakshman was attacked by Meghnad, तो उसी युद्ध के दौरान लक्ष्मण और मेघनाथ में युद्ध हो रहा था। मेघनाथ जो है लक्ष्मण पे अटैक कर देता है, उस पर कोई, अ, दिव्यास्त्र चला देता है। Lakshman fell unconscious on the ground, और उसके जिसके कारण लक्ष्मण मूर्छित हो जाते हैं। Only Mrit Sanjeevani could save his life, सिर्फ मृत नाम की संजीवनी कुछ होता है जो वही सिर्फ उनके जान बचा सकता था। Hanuman was sent to Dhaulagiri to bring the herb, Hanuman ji को उस पर्वत पे, धौलगिरी पर्वत पे भेजा जाता है इस संजीवनी को लाने के लिए। He could not recognise the herb, वे इस संजीवनी को पहचान नहीं पाते हैं। He had to return with herb before dawn, उन्हें उस संजीवनी को वापस लेके आना था सुबह होने से पहले, भोर होने से पहले। At last he lifted Dhaulagiri on his palm, जब वे उस संजीवनी को पहचान नहीं पाते हैं तो फिर अंततः कोई उपाय न देखकर वे उस पर्वत को अपने हाथों में उठाकर पर्वत सहित वहाँ से आ जाते हैं। He flew back and saved the life of Lakshman, वे वहाँ से वापस आते हैं और लक्ष्मण की जान बचाते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे लक्ष्मण मूर्छित पड़ा हुआ है और सभी लोग परेशान हैं। और इसके आगे क्या है, श्रेया नाम के बच्ची है, वो बतला रही है, there is an image of Lord Ram and Sita in his heart. Hanuman ji की छाती में श्री राम और सीता जी का इमेज होता है, पिक्चर होता है।
When Ram ascended the throne of Ayodhya, Sita gave a necklace to Hanuman. जब श्री राम वापस जब लंका से आते हैं और उनका राज्याभिषेक हो जाता है, वे राजा बन जाते हैं, अयोध्या के जब राजा बन जाते हैं, तो सीता खुश होकर Hanuman जी को एक नेकलेस देती है, एक हार देती है। He started breaking and inspecting each pearl of the necklace. वे उस हार को तोड़ देते हैं और उसके एक एक मोती को छानबीन करने लगते हैं। Sita asked Hanuman what he was doing. Sita Hanuman ji से पूछती है कि ये आप क्या कर रहे हैं। Hanuman said that he was searching Ram and Sita in the pearl. तो Hanuman जी बोलते हैं कि मैं इसमें राम और सीता को खोज रहा हूँ इन मोतियों में। Sita wanted to know if they were present in his heart. Sita जानना चाहती है क्या उनके हृदय में राम और सीता हैं। टू शो इट, तो वो दिखाएं। Hanuman tore open his chest. Hanuman अपने छाती को चीर देते हैं। There was an image of Ram and Sita, और वहाँ पे श्री राम और सीता का पिक्चर दिखाई देता है, इमेज दिखाई देता है। अंकित नाम का बच्चा फिर आगे कुछ पूछ रहा है, the whole body of Hanuman is red, कि Hanuman का पूरा शरीर रेड है, लाल है। What is the cause behind it, इसके पीछे क्या कारण है। तो टीचर फिर बतला रहे हैं, there is a very interesting story related to it, इससे संबंधित बहुत ही एक रोचक कहानी है। अंशु फिर आगे बतलाता है, आई नो द स्टोरी, कि मैं इस स्टोरी को जानता हूँ। One day Hanuman saw Sita put a red mark of sindoor on her forehead. एक दिन Hanuman जी देखते हैं कि सीता जी अपने माथे पे सिंदूर लगा रही है। He asked the reason behind it. वे पूछते हैं कि आखिर इसके पीछे क्या कारण है, क्यों सिंदूर लगाते हैं। Sita said that it was for the wellbeing of her husband Ram. Sita ji Hanuman ji को बताते हुए कहती हैं कि सिंदूर हम लोग अपने पति की लंबी उम्र के लिए, उनके कल्याण के लिए लगाते हैं। Due to it Ram loved her so much. ऐसा करने से वे खुश होते हैं और वे हमें और अधिक प्यार करते हैं। Hanuman was a true devotee of Lord Ram. और Hanuman जी श्री राम के सब सच्चे भक्त थे। He took a lot of sindoor, तो इसलिए वे बहुत सारा सिंदूर ले लेते हैं। He smeared it on his whole body for the long life of Ram. Hanuman ji Shri Ram के सच्चे भक्त रहते हैं, तो इसीलिए वे काफ़ी सिंदूर लेकर अब क्या करते हैं, पूरे शरीर में लगा लेते हैं। वे सोचते हैं कि इससे जो है श्री राम के लाइफ जो है उनका जीवन काफ़ी लंबा हो जाएगा। और इसके आगे द बेल रिंग्स, और घंटी बज जाती है। The teacher departs from the classroom, और टीचर क्लासरूम से चले जाते हैं। यहाँ पर यह चैप्टर समाप्त हो जाता है, इसका स्टोरी समाप्त हो जाता है। और यहाँ पे इस चैप्टर का कुछ न्यू वर्ड मीनिंग दिया हुआ है, आप लोग इसको पढ़कर याद कर लेंगे। और देखते हैं हम लोग इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। ये है इस चैप्टर का क्वेश्चन, आंसर दिस क्वेश्चंस। यहाँ पे 6 क्वेश्चन दिए गए हैं, ये इस चैप्टर का मेन क्वेश्चन है। और यहाँ पे ट्रू फॉल्स दिया हुआ है 2 नंबर में, 3 नंबर में चूज द करेक्ट ऑप्शन।
फोर नंबर में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, यहाँ पे वर्ड्स दिया हुआ है, इसको चुनकर इसमें भरना है। और make questions using the words given in brackets, इसको, इस वर्ड को इसमें लगाकर इसका इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना है, क्वेश्चन वाला सेंटेंस बनाना है। इसके अलावा इसमें देखते हैं, इसके अलावा यहाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स में ग्रामेटिकल क्वेश्चन दिया हुआ है जो कि इसमें से चुनकर इसमें भरना है। और क्वेश्चन नंबर सेवन में एक बड़ा सा वर्ड दिया हुआ है डिटरमाइनेशन, और इसमें से कई सारे वर्ड बनेंगे, तो यहाँ पे उतना सारा जगह दिया हुआ है कि इससे कौन कौन सा छोटा छोटा वर्ड बन सकता है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका क्वेश्चन का आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर ट्वेल्व का question answer. Answer this questions. Where did Aviraj go with his mother? Aviraj went to temple with his mother. How did Hanuman get kundals? Once a demon attacked Anjana. Same time Hanuman was in the womb. When the weapon touched his body, it melted and transformed into kundals. Why did Hanuman grab the sun? One morning, Hanuman was very hungry. He saw the rising sun and thought to be a fruit. He leaped into the sky and grabbed the sun. What did Hanuman do to get knowledge? Hanuman requested Suryadev to be his guru. At first, he refused, but due to his strong determination, he accepted him as his pupil. Hanuman had to fly before his chariot to get knowledge. How did Hanuman escape from Sursa? Hanuman faced Sursa while crossing the sea. She wanted to eat him. Both had increased their size. At last Hanuman became very small and entered into her mouth and came out from ear. What did Hanuman do with the necklace given by Sita? Hanuman started breaking and inspecting each pearl of necklace. Question number two में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है, जिसमें से ट्रू फॉल्स यहाँ पे डायरेक्ट लगा दिया गया है। बी, सी और जी ये ट्रू है, बाकी सब फॉल्स है। और क्वेश्चन नंबर थ्री में चूज द करेक्ट ऑप्शन, इसमें चूज करने के लिए कहा गया है, तो यहाँ डायरेक्ट उसका आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर अपने बुक में लगा सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर फोर में फिल इन द ब्लैंक्स, इसमें भरने के लिए कहा गया है वर्ड को चुनकर, तो यहाँ पे डायरेक्ट उसका आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में जो सेंटेंस दिया हुआ है उसका क्वेश्चन बनाने के लिए कहा गया है और वहाँ पे ब्रैकेट में वर्ड दिया हुआ है, क्वेश्चन उससे बनाना है, जो कि यहाँ पे डायरेक्ट उसका आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर बना सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में सूटेबल वर्ड को चुनकर यहाँ पे भरना है, ये ग्रामेटिकल क्वेश्चन है, यहाँ पे डायरेक्ट इसका आंसर दिया गया है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में डिटरमाइनेशन एक लंबा सा वर्ड दिया है और उसको उपयोग करते हुए इन सारे लेटर्स से कई सारे वर्ड बनाने हैं, जो कि मैंने यहाँ पे बना दिया है, आप इसको देखकर लिख सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर हमारे इस वीडियो से आपको थोड़ा भी पढ़ाई में मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ इसे शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।